नमस्कार दोस्तों, online CGPSC में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा assistant geo chemist, assistant geo hydrologist का एग्ज़ाम हाल ही में हुआ है, जिसमें छत्तीसगढ़ से संबंधित 50 प्रश्न पूछे गए थे। आइए जानते हैं वे 50 प्रश्न कौन से हैं, ताकि अगले एग्ज़ाम के लिए हम छत्तीसगढ़ से संबंधित किस प्रकार से प्रश्न पूछे की संभावना है उसके बारे में जान सके। और हाँ, अभी तक इसका मॉडल आंसर नहीं आया हुआ है तो मैं आपको संभावित उत्तर भी बताऊंगा। आपको यदि लगता है कि उत्तर में कुछ करेक्शन होना चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। ओके, तो अंत तक वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए ताकि आपको क्वेश्चन का एनालिसिस हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, लमसेना विवाह किस जनजाति में होता है? तो लमसेना विवाह, जिसे चरघिया विवाह या सेवा विवाह कहते हैं, यह गोंड जनजाति में होता है। तो इसका आंसर है सी, गोंड जनजाति। दूसरा, निग्रिटो तत्व किस जनजाति में विद्यमान है? इसका आंसर मेरे तो अभी तक नहीं मिला है। यदि आपको उत्तर पता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, निग्रिटो तत्व किस जनजाति में विद्यमान है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, छत्तीसगढ़ सरकार का आदिवासी अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान मौजूद है। तो आदिवासी अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान रायपुर जिले में है। ओके, नेक्स्ट है, किस त्यौहार के समय नर्तक राउत नाचा करते हैं? तो राउत नाचा जो है दिवाली के समय करते हैं। ओके, तो option D Diwali is the right answer. Next question है, धुमकुरिया निम्नलिखित में से किस जनजाति से संबंधित है? आपको पता ही होगा, धुमकुरिया एक युवा गृह है जो उरांव जनजाति से संबंधित है। तो ऑप्शन ए उरांव इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैगा जनजाति के मुख्य देवता कौन है? तो बैगा जनजाति का मुख्य देवता है बूढ़ा देव। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित जनजातियों में से किसे विशेष पिछड़ी जनजाति माना जाता है? विशेष पिछड़ी जनजाति केंद्र सरकार के द्वारा पांच जनजाति हैं, अबुझमाड़, बैगा, बिरहोर, कमार और पहाड़ी कोरवा। तो यहाँ पर बैगा दिया है, तो Baiga is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की गई है? तो अनुच्छेद है अनुच्छेद 338 के तहत एसटी आयोग की सॉरी एससी आयोग की स्थापना की गई। वहीं यदि अनुसूचित जनजाति की बात करें तो इसमें आएगा 338 का। ओके, तो इसको आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के किस विश्वविद्यालय के कुलपति को वर्ष 2020 में हटाया गया है? बहुत ही हाईलाइटेड ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन था कि किसे हटाया गया है। तो जनवरी में सरगुजा विश्वविद्यालय अंबिकापुर के कुलपति को हटाया गया था, जिसका नाम था नाम है प्रोफेसर रोहिणी प्रसाद। ओके, नेक्स्ट है कि 20 जुलाई 2020 को हरेली त्योहार से शुरू की गई योजना कौन सी है? तो छत्तीसगढ़ शासन की महत्वाकांक्षी योजना है गोधन न्याय योजना, जिसे 20 जुलाई 2020 को हरेली त्योहार से शुरू की गई थी। ओके, नेक्स्ट है ऑनलाइन शिकायत दर्ज करने के लिए छत्तीसगढ़ पुलिस प्रशासन द्वारा कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग के द्वारा सीजी कॉप ऐप लॉन्च किया गया है, जिसमें आप ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में शिक्षा के प्रसार के विषय में क्या सही है? तो नक्सल प्रभावित क्षेत्र में शिक्षा के प्रसार के लिए आस्था, निष्ठा, प्रयास और सहयोग जैसे विषय शामिल हैं। तो ऑप्शन एक और दो अर्थात ऑप्शन ए सही है, आस्था और निष्ठा। ओके, नेक्स्ट है जनजातीय क्षेत्रों में चिकित्सा सेवा के संदर्भ में क्या सही है? तो जनजातीय क्षेत्रों में चिकित्सा के लिए छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन सी है मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, जहां एक मोबाइल यूनिट टीम जो है जाकर हाट बाजार में जनजातीय क्षेत्र के जो हाट बाजार लगते हैं वहां चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराएगी। नेक्स्ट है ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने हेतु निर्मित योजना का नाम क्या है? तो आप सभी को पता होगा, इसका नाम है सुराजी गांव योजना। छत्तीसगढ़ शासन की महत्वाकांक्षी योजना है, जिसके अंतर्गत नरवा, गरवा, गुरवा, बाड़ी जैसे विषय शामिल हैं। तो ऑप्शन सी सुराजी गांव योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1971 को प्रसिद्ध चंदैनी गोंदा की स्थापना किसने की? तो चंदैनी गोंदा एक लोक कला का मंच है जिसे राव दाऊ रामचंद्र देशमुख ने इसकी स्थापना 1971 में की। तो option B Dau Ramchandra Deshmukh, Chandaini Gonda. Next question है छत्तीसगढ़ राजीव गांधी किसान न्याय योजना का उद्देश्य क्या है? तो किसान न्याय योजना का उद्देश्य है किसानों को अधिक फसल उत्पादन हेतु प्रोत्साहित करना और फसल की सही कीमत प्राप्त करने में किसानों की सहायता करना। किसान न्याय योजना के तहत जो है आपको पता ही होगा कि सत्तावन पचास करोड़ रुपए जो है सात, ठीक है, आपको आर्थिक सहायता दी जा रही है। इतने करोड़ का चार किस्त में किसानों को दिया जा रहा है। ओके, राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत तो किसानों को अधिक फसल उत्पादन हेतु प्रोत्साहित करना और फसल की सही कीमत प्राप्त करने में किसानों की सहायता करना, अर्थात ऑप्शन एक और दो सही हैं, तो ऑप्शन बी इसका सही हो सकता है। ओके, नेक्स्ट देखिए कि छत्तीसगढ़ का मैदानी भाग किस समूह की चट्टानों से निर्मित है? तो मैदानी भाग सिंपल है, कड़प्पा शैल समूह से निर्मित है। ओके, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, इंद्रावती किस नदी क्रम की चट नदी है? ठीक है, तो इंद्रावती जो छत्तीसगढ़ की बस्तर जिले बस्तरांचल में बहती है, वह जो है गोदावरी की प्रमुख सहायक नदी है। तो ऑप्शन बी सही आंसर है। कर्क रेखा की स्थिति के अनुसार छत्तीसगढ़ किस कटिबंध में है? आप सभी को पता होगा कर्क रेखा छत्तीसगढ़ के जो है बलरामपुर, सूरजपुर और कोरिया जिले से कटती है, तो यह उष्णकटिबंधीय एवं शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आता है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट है कि छत्तीसगढ़ की औसतन अति निम्न ताप क्षेत्र स्थित है। तो अति निम्न ताप में कौन सा आता है? मैन मैनपाट का क्षेत्र आता है, अर्थात जसपुर क्षेत्र इसमें शामिल होगा। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, जसपुर क्षेत्र में अति निम्न ताप स्थित है। नेक्स्ट है, जनपद पंचायत का अध्यक्ष किस तरह से पदच्युत किया जा सकता है? अर्थात जनपद पंचायत को किस तरह से रिमूव किया जा सकता है? तो इसके लिए अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है और दो तिहाई बहुमत आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन तीन और चार सही हैं, अर्थात option B is the right answer. Next है, किस तिथि से जिला पंचायत की अवधि की गणना की जाती है? तो जिला पंचायत की अवधि की गणना जिला पंचायत के प्रथम सम्मिलन की तिथि से की जाती है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, जिला पंचायत की शिक्षा समिति का पदेन सभापति कौन होता है? तो शिक्षा समिति का पदेन सभापति जिला पंचायत का उपाध्यक्ष होगा, अर्थात ऑप्शन बी जिला पंचायत का उपाध्यक्ष। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल जो है देश के कुल क्षेत्रफल का चार दशमलव एक एक प्रतिशत है, अर्थात option C is the right answer. Next है, छत्तीसगढ़ में महापाषाण युगीन सभ्यता के अवशेष कहाँ मिलते हैं? तो महापाषाण युगीन सभ्यता के अवशेष, इसमें मेरे को डाउट है, आप कमेंट सेक्शन में बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ का ऐतिहासिक पर्यटन स्थल पाली किस जिले में स्थित है? पाली कोरबा जिले में स्थित है, जहां प्राचीन शिव मंदिर के लिए ये प्रसिद्ध है। जो बाणवंशी शासक है विक्रमादित्य के द्वारा वहां प्राचीन शिव मंदिर का निर्माण कराया गया था। तो पाली कोरबा जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, ऐतिहासिक व पुरातात्विक स्थल ओंगना एवं भैंसगढ़ी किस जिले में है? तो ओंगना और भैंसगढ़ी जो है ये रायगढ़ जिले में है। ये ठीक है, ऐतिहासिक व पुरातात्विक स्थल है, यहाँ गुफाएं पाई जाती हैं। ओके, तो ये जो है रायगढ़ जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट है, जिला पंचायत के अध्यक्ष के चुनाव में कौन वोट दे सकता है? तो जिला पंचायत के जो अध्यक्ष हैं उसके चुनाव में जिला पंचायत के निर्वाचित सदस्य ही वोट दे सकते हैं। बाकी जो है विधायक, सांसद या जनपद पंचायत के अध्यक्ष जो है सदस्य तो होते हैं लेकिन वोट नहीं दे सकते। वोट जो है सिर्फ जिला पंचायत के निर्वाचित सदस्य देते हैं। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। ओके, तो option A is the right answer है। नेक्स्ट देखिए, एक अभ्यर्थी जो जनपद पंचायत के चुनाव को प्रश्नगत करना चाहता है किसके समक्ष याचिका प्रस्तुत करेगा? तो जनपद पंचायत के मामले में कलेक्टर के समक्ष जो है वह अपनी याचिका प्रस्तुत करेगा। यदि ग्राम पंचायत का रहता है तो अनुभागीय अधिकारी राजस्व के, जनपद पंचायत है इसलिए कलेक्टर, यदि जिला पंचायत रहता तो संचालक पंचायत विभाग के समक्ष प्रश्नगत कर सकता है था। ओके, यहाँ पर जनपद पंचायत पूछा है तो कलेक्टर इसका सही आंसर आएगा। नेक्स्ट देखिए, ग्राम सभा के विषय में क्या सही है? तो ग्राम सभा का प्रत्येक तीन मास में एक सम्मेलन होता है, सही आंसर है। ग्राम सभा के प्रत्येक ग्राम में ग्राम सभा की बैठक होगा, ये भी सही है। ग्राम सभा गणपूर्ति के लिए एक बटे दस सदस्य होना चाहिए, ठीक है। गणपूर्ति के लिए सरपंच उत्तरदायी होता है, यह भी सही है। अर्थात उपरोक्त सभी सही हैं। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय थर्मल पावर स्टेशन अर्थात एनटीपीसी जो छत्तीसगढ़ राज्य में है के विषय में सही कौन सा है? तो देखिए कि यह एक प्राइवेट है कि निजी है कि सार्वजनिक है कि केंद्रीय है। तो यह एक सार्वजनिक उपक्रम है, पीएसयू है, पब्लिक अंडरटेकिंग है। ओके, तो ऑप्शन सी यह एक सार्वजनिक उपक्रम है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में स्थिर कीमतों पर कृषि क्षेत्र की हिस्सेदारी वर्ष 2019-20 में घटी है कि बढ़ी है कि स्थिर रही है कि इनमें से कोई नहीं। तो देखिए 19-20 में जो कृषि क्षेत्र की हिस्सेदारी कितना प्रतिशत है, 16.8 प्रतिशत है, जबकि इससे पिछले वर्ष में कितना था, 17 प्रतिशत के आसपास था, अर्थात कितना हुआ है, घटा है। तो इसका आंसर आएगा घटा है। ओके, तो option B is the right answer. Next देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य में सरकार ने कृषकों का कौन सा ऋण माफ किया है? तो हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार बनते ही कृषकों का अल्पकालिक ऋण माफ किया है। इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि 17 दिसंबर 2018 को छत्तीसगढ़ सरकार बनते ही नवंबर 2018 तक के जितने भी अल्पकालिक कृषि ऋण हैं, जो सहकारी बैंक और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के जो ऋण हैं, उनको माफ़ किया गया था। लगभग 8000 करोड़ रुपया कृषि ऋण माफी योजना चलाई गई थी, जिसमें छत्तीसगढ़ के लगभग 17 लाख किसान जो है लाभान्वित हुए हैं। तो अल्पकालिक कृषि ऋण जो है इसमें आएगा। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ में मक्का का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2019-20 में क्या रहा है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी मक्का के लिए 1760 प्रति क्विंटल रहा है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी में किसे शामिल नहीं किया गया है? तो छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी नरवा, गरवा, घुरवा और बाड़ी, तो ये चार चिन्हारी हैं। यहाँ पर धरसा इसका आंसर नहीं होगा, अर्थात धरसा इसमें शामिल नहीं है। तो 135 का डी धरसा। छत्तीसगढ़ में किस वन का क्षेत्रफल अधिक है? तो छत्तीसगढ़ में वनों का क्षेत्रफल देखा जाए सर्वाधिक किसका है? आरक्षित वन का है। 43% क्षेत्र जो है आरक्षित क्षेत्र में आते हैं, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। वहीं संरक्षित की बात किया जाए तो 40%, अवर्गीकृत की बात 16.65% के आसपास। तो सर्वाधिक किसका है? तो मैक्सिमम है आरक्षित वन का। ओके, तो ऑप्शन ए आरक्षित। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय संघ में छत्तीसगढ़ राज्य का सकल लिंगानुपात में क्या क्रम है? तो सकल लिंगानुपात में पांचवें क्रम पर है छत्तीसगढ़ राज्य। ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे है, आर्थिक सर्वेक्षण छत्तीसगढ़ का जो हाल ही में जारी हुआ है, उसमें आप देखिए जनगणना से अलग से एक पेज बना हुआ है, उसको एक बार जरूर रीड कीजिए। ठीक है, नेक्स्ट है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य में सर्वाधिक साक्षरता दर किस जिले में है? तो इसका आंसर है दुर्ग जिला, आंसर बी। नेक्स्ट है, निम्नांकित पदाधिकारियों का सही क्रम क्या है? तो चलिए सही क्रम देखते हैं पदाधिकारियों। सबसे पहले आता है मुख्य सचिव, मुख्य सचिव के बाद आता है अतिरिक्त मुख्य सचिव, अतिरिक्त मुख्य सचिव के बाद आता है आपका प्रधान सचिव, फिर सचिव। ठीक है, तो 1 2 4 और 3। उसके बाद आता है आपका अतिरिक्त सचिव, ठीक है। अतिरिक्त सचिव के बाद संयुक्त सचिव, फिर लास्ट में आता है उप सचिव। तो इस प्रकार से आपको एक, दो, चार, तीन और सात, छः और पाँच को जमाना है, अर्थात ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन मानव विकास सूचकांक निर्माण का घटक तत्व नहीं है? मानव विकास सूचकांक, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में क्या क्या आता है? इसमें आता है प्रति व्यक्ति आय, साक्षरता और जीवन प्रत्याशा आयु, शिक्षा, ठीक है, दूसरा आय और तीसरा जीवन प्रत्याशा। शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन प्रति व्यक्ति आय, तीन को कंसिडर किया जाता है। ये चौथा जो है प्रतिदिन कैलोरी उपभोग इसमें नहीं आएगा, अर्थात ऑप्शन डी ही इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य पशुधन विकास अभिकरण की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? तो जून 2001 में छत्तीसगढ़ राज्य पशुधन विकास अभिकरण की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, लखनेश्वर के लख सॉरी खरौद के लखनेश्वर मंदिर में किस शासक का उल्लेख मिलता है? तो सोमवंशीय शासकों के समय खरौद में लखनेश्वर मंदिर का निर्माण हुआ, जिसमें ईशान देव का उल्लेख मिलता है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, ईशान देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दमऊ दरहा नाला चट्टान लेख में लिखा हुआ है कि राजकुमार वरदत्त ने एक हजार गायें दान में दी थी। यह स्थान किस स्थान के नाम से जाना जाता है? तो दमऊ दरहा को याद रखिए, दमऊ दरहा जो है ऑप्शन सी गुंजी ग्राम शक्ति के नाम से जाना जाता है, जो कि जांजगीर चांपा जिले में स्थित है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, रायपुर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ने उत्थान मासिक पत्रिका किस वर्ष निकाला था या किस वर्ष प्रारंभ किया था? तो उत्थान जो है 1935 में निकाला गया था। वहीं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जो विकास पत्रिका है, मासिक पत्रिका, यह बिलासपुर से निकाला गया था, 1925 में निकाला गया था। ओके, तो 1925 में बिलासपुर से विकास, 1935 में रायपुर से उत्थान मासिक पत्रिका निकाला गया था। तो 1935 सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, 9 दिसंबर 1935 को रायपुर में हुए शिक्षकों के वार्षिक सम्मेलन का उद्घाटन निम्नलिखित में से किसने किया था? तो इसका आंसर है option C doctor Rajendra Prasad. इसमें मेरे को थोड़ा सा डाउट है पंडित जवाहरलाल नेहरू में भी, तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मेरे को वैसे लग रहा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ओके, ये उपकार के बुक में इसको दिया हुआ है और एक और बुक है उसका नाम याद नहीं आ रहा, उसमें भी इस क्वेश्चन को दिया हुआ है। ठीक है, तो अभी के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देखते हैं।
आप इसका कंफर्म आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए, आपको पता होगा तो। नेक्स्ट देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान नागपुर के सरकारी भवन पर तिरंगा झंडा फहराने वाले छत्तीसगढ़ के युवक का नाम था। तो छत्तीसगढ़ के युवक का नाम था जिसने तिरंगा झंडा फहराया, ठाकुर रामकृष्ण। ये पहले भी एग्जाम में आया हुआ है तो इसको आप याद रखिए। ठाकुर राम कृष्ण ने नागपुर के जो सरकारी भवन है उसमें तिरंगा झंडा फहराया था, तो ठाकुर रामकृष्ण इसका आंसर है। नेक्स्ट है रायपुर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल उत्थान, ये तो हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम्म ये है कि दिख नहीं रहा है, इसको मैं देखता हूँ कि अंतरवर्मन चोडगंग, ठीक है, जो गंगवंशी शासक अंतरवर्मन चोडगंग को किस कलचुरी राजा ने पराजित किया था? तो इसका आंसर है रत्नदेव द्वितीय ने पराजित किया था, ठीक है, गंगवंशी शासक अंतरवर्मन चोडगंग को, ठीक। नेक्स्ट है कि सूबेदार श्री विट्ठल राव दिनकर का कार्यकाल, तो आ, सूबेदार विट्ठल राव दिनकर का कार्यकाल था उन्नीस सौ नब्बे से छियानवे, सॉरी सत्रह सौ नब्बे से छियानवे, सत्रह सौ छियासी से नब्बे जो है महापतिवार दिनकर का समय था। महापति महा उसके बाद आता है विट्ठल राव दिनकर, ठीक है, उसका है सत्रह सौ नब्बे से छियानवे, तो ये पहले थे, फिर दूसरा नंबर पे आता है विट्ठल राव दिनकर सत्रह सौ नब्बे से छियानवे, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, बिंबाजी भोसले का प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी था, दीवान कौन था? तो इसका आंसर है आपका घोड़ो महादेव, ऑप्शन डी। ये जो है रामकुमार बिहार की पुस्तक में और जो हिंदी ग्रंथ अकादमी के जो पीली वाली बुक है उसमें भी इसको दिया हुआ है घोड़ो महादेव, और कंपटीशन कम्युनिटी की बुक में भी इसको दिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं घोड़ो महादेव जो है बिंबाजी भोसले का प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी था, ओके, घोड़ो महादेव। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ में विशेष पिछड़ी जनजातियों की संख्या है, तो विशेष पिछड़ी जनजाति आपको पहले ही बताया कि अबूझमाड़, बैगा, बिरहोर और कमार और पहाड़ी कोरबा, अर्थात पांच जो जनजातियां हैं केंद्र के द्वारा विशेष पिछड़ी जनजाति घोषित किया गया, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। यदि सात दिया रहता तो सात लेते, ठीक है, अर्थात पंडो और भुंजिया उसको छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा विशेष पिछड़ी जनजाति घोषित किया गया है, ओके। तो ये टोटल जो है पचास क्वेश्चन है जो छत्तीसगढ़ से संबंध में पूछे गए हैं। आप इन क्वेश्चन को एनालिसिस करके जो है अनुमान लगा सकते हैं कि आगे आने वाले एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। यदि आपको कोई से भी उत्तर में डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। किसी उत्तर में यदि आप संशोधित करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में उसको लिखिए, क्योंकि अभी तक इसका मॉडल आंसर नहीं आया है। तो CGPSC की आप तैयारी करते रहिए। Thank you very much, thanks for listening, धन्यवाद।